क्लास थ्री Hindi vyakaran चैप्टर एट। इस चैप्टर का नाम है कारक, जिसको अंग्रेजी में कहते हैं केस, ठीक है। अभी हम इस चैप्टर में कारक के विषय में हम लोग देखेंगे कि कारक क्या है और उसके चिन्ह क्या-क्या है, उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम लोग एग्जाम्पल देखते हैं यहाँ पे। अनुज ने सेब को तोड़ा, मोहन बस से उतरा, यह पुस्तक रीता के लिए है। ऊपर दिए गए वाक्यों में ने, को, से, व, के के लिए आदि विभक्ति चिन्हों का प्रयोग किया गया है। ये विभक्ति चिन्ह अनुज और सेब, मोहन और बस, पुस्तक और रीता के बीच संबंध का संकेत देते हैं। जिन शब्दों के द्वारा संज्ञा या सर्वनाम का संबंध वाक्य के दूसरे शब्दों से पता चले वह कारक कहलाता है। तो यहाँ पे एक संज्ञा भी, एक संज्ञा नाम है अनुज संज्ञा एक नाम है। संज्ञा और सर्वनाम का संबंध वाक्य के दूसरे शब्द में, जैसे इसके अनुज के लिए यहाँ पे अनुज ने, ये जो है कारक, ने और को इसको जोड़ के रखा है, ठीक है। मोहन बस से उतरा, से एक कारक है, उसका कारक का एक विभक्ति चिन्ह है के लिए। तो इन्हीं के द्वारा जो इसने जोड़ के यह एक वाक्य बनता है, या पुस्तक रीता के लिए है, मेरे मामा जी के लिए है, इस प्रकार से यहाँ पे एक विभक्ति चिन्ह का प्रयोग किया गया है। तो कहते हैं कारक किससे कहते हैं, कहने से हम ये समझते हैं, जैसे जिन शब्दों के द्वारा संज्ञा या सर्वनाम का संबंध, यहाँ पे एक संज्ञा भी है और सर्वनाम, सर्वनाम का संबंध वाक्य के दूसरे शब्दों से पता चले। तो सर्वनाम के लिए उसने, उसने, इसने, तो सर्वनाम के बदले में यहाँ पे क्या प्रयोग हुआ है, ने, को, से, के लिए। तो ये सब क्या है, कारक, ठीक है। ऊपर दिए गए वाक्यों में ने, को, से, वाक्य के लिए आदि कारकों के चिन्ह हैं। कारकों के चिन्ह ही विभक्ति कहलाते हैं। तो यहाँ पे विभक्ति चिन्ह बताया गया है। तो जितने भी ने, को, में, से, के लिए, ये सब कारक का विभक्ति चिन्ह है, ठीक है। तो यही विभक्ति चिन्ह के द्वारा ही ये कारक बनता है और इसका ही ये चिन्ह को ही हम लोग विभक्ति चिन्ह कहते हैं। तो यहाँ पे अच्छी तरह से दिया गया है कारक और उसके विभक्ति चिन्ह। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, कर्ता ने, इसका विभक्ति चिन्ह क्या है, कर्ता ने, मतलब इसको अंग्रेजी में कहते हैं सब्जेक्ट, ठीक है। कर्म को, करण से द्वारा संप्रदान के लिए अपादान से संबंध का के की अधिकरण में पै पर संबोधन है हो अरे। तो इसे आप लोग याद कीजिएगा क्योंकि यह इसका चिन्ह है और इस चिन्ह को याद करने से हमको एक सेंटेंस बनाने के लिए आसान होता है। तो इसी के द्वारा हम सेंटेंस वाक्य हम सरल शब्दों में बना सकते हैं। अगर कर्ता ने कर्म को करण से द्वारा संप्रदान के लिए अपादान से संबंध का के की नानेनी अधिकरण में पै पर संबोधन हे हो रे अरे। तो इसको अच्छी तरह से आप लोग याद कर लीजिए। ओके, दिए गए चित्रों की सहायता से आप विभक्ति चिन्हों को अच्छी तरह समझ सकते हैं। तो यहाँ पे विभक्ति चिन्ह दिया गया है और एक एग्जाम्पल दिया है, जैसे रुचि ने पत्र लिखा। अगर मान लिया यहाँ पे ने नहीं लगा दिया, रुचि लिखा, क्या लिखा, पत्र लिखा, तो यहाँ पे रुचि ने पत्र लिखा ना, जो भी रुचि ने लिखा, तो ने यही जो है ने, यहाँ पे को, यहाँ पे से, ये सभी कारक के विभक्ति चिन्ह के द्वारा ये वाक्य पूरा हो रहा है। ठीक है। मोहन ने सोहन को किताब दी, रुचि कलम से लिखती है, रुचि के लिए खिलौने लाओ, रुचि पेड़ से गिर गई, रुचि ये रुचि के पिताजी हैं। तो यहाँ पे पूरा कारक का 1 2 3 4 5 6 7 8 8 जो है ये कारक का इसका चिन्ह आठों का आठ यहाँ पे बताया गया है। ठीक है, तो उसी के हिसाब से ये वाक्य बनता है। तो आप लोग इसे अच्छी तरह से देख के समझ सकते हो। तो यहाँ पे कारक के चिन्हों को ही विभक्ति भी कहते हैं। कारक वाक्य के अर्थ को स्पष्ट करने में सहायता करता है। वाक्यों को स्पष्ट करने में, मतलब अगर ने नहीं लिखेंगे हम लोग यहाँ पे, को नहीं लिखेंगे तो हमको वाक्य सही तरीके से मालूम नहीं होगा। ठीक है, तो इधर क्वेश्चन आंसर दिया गया है। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। कारक किसे कहते हैं? तो यहाँ पे आप लोग जाके मैं अंडरलाइन कर दिया हूँ। जिन शब्दों के द्वारा संज्ञा या सर्वनाम का संबंध वाक्य के दूसरे शब्दों से पता चले उसे ही कारक कहते हैं। तो यहाँ पे अपने नोट कॉपी में से देख के लिख लीजिएगा। ओके, विभक्ति किसे कहते हैं? तो विभक्ति भी यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे मैं अंडरलाइन कर दिया हूँ। ऊपर दिए गए वाक्यों में ने, को, से, वाक्य के लिए आदि कारकों के चिन्ह, कारकों के चिन्ह ही विभक्ति कहलाता है। ठीक है, तो विभक्ति चिन्ह भी यहाँ पे अच्छी तरह से दिया गया है।
नेक्स्ट है सही विकल्प चुनो। इसे भी मैंने टिक कर दिया हूँ, इसे आप लोग देख के अच्छी तरह से ऑप्शन में टिक कर लीजिए बुक्स में, ओके। इसको होमवर्क कर लीजिएगा। जैसे कर्ता ने करण, करण में मतलब कौन सा चिन्ह लगेगा, कर्ता के साथ कौन सा चिन्ह लगेगा, संप्रदान का कौन सा चिन्ह है, कर्म कौन सा चिन्ह अपादान के लिए किया है। तो यहाँ पे बुक्स में दिया गया है, इसे आप लोग ढूंढ के अच्छी तरह से इसको मिलान कर लीजिए, ओके। तो इसे मैंने फिल इन the blanks में भी बैठा दिया हूँ, इसे आप लोग अपने कॉपी में उतार के रीड कर लीजिएगा, ठीक है। नीचे भी दे दिया गया है, जहाँ पे यहाँ पे चिन्ह का प्रयोग हुआ है, चिन्ह को भरना है और वाक्य को पूरा करना है और सही बनाया गया है। तो इसे मैंने कर दिया हूँ, आप लोग इसको होमवर्क के तौर पे कर लीजिएगा, ठीक है।